आज विधान सभा में आमने सामने आ सकते हैं एकनाथ सिंदे और उद्धव ठाकरे सरदी के मौसम में बड़ा नागपुर का सियासी पारा महराष्ट के पूर मुखमंत्री उद्व ठाकरे और मौजूदा मुखमंत्री एकनाफ सिंदे कल नागपुर विधान सबा में अधिवेशन सत्र के दोरान आमने सामने आ सकते हैं उद्व ठाकरे दो दिन के लिए नागपुर दोरे पर गए हुए हैं सेर के रेडिस और ब्लू होटेल में वेट ठहरे हुए हैं सुत्रों की माने तो उद्व ठाकरे कल विधान सबा के कामकाज के सिलसले में सदन में जाएंगे ऐसे में एकनाथ सिंदे और उद्व ठाकरे के आमने सामने आने की पूरी संबावना है विधान सबा के सीथकारे न अधिवेशन सत्र की शुरुआत आज से महरास्ट की उपराजधानी नागपूर में हो चुकी है ऐसे में सत्ताधारी दल को घेड़ने की रण नीती विपक्षी दल बना रही है फासतोर पर उद्व ठाकरे गुट इस मामले में ज़्याद सक्री नजर आ रहा है नागपूर के होटेल में उद्व ठाकरे ने अपने तमाम विदायकों के साथ एक एहम बैठक की जिसमें आज विदान सबा में किस तरह से एक सिंदे फड़नवीज सरकार पर निसाना साधा जाए इसकी रूप रेका तयार की गई है यह बैठक बीती शाम 6 बजे होई थी उद्व ठाकरे के कल की बैठक के बाद आज सुबर 9 बजे महा विकास अगारे के तीनों दलों की नेताओं की एहम बैठक बुलाई गई है यह बैठक विदान सबा में ही आयोजित की गई बैठक में सरकार को विभिन मुद्दों के जरिये घेडने की रूप रेका तयार की जाएगी